गाय, भैस और बैल, सदियों से भारतिय सुस्कृति और परंपरा का एक महतपुर्ण हिस्सा रहे हैं। उन्हें हिंदु धर्म में पुवित्र जानवरों के रोप में सम्मानित किया गया है और स्मृत्धी और बहुतायत का प्रतीक माना जाता है। एतिहासिक रूप से उन्होंने क्रिशे में महतपुर्ण भूमिका निबाई है और परिवहन और डेरी उत्पादन के लिए अवशक थे। हाला कि हाल के वर्षों में इन जानवरों के महतव को भारत में कई लोगों द्वारा बुला दिया गया है। इसका एक मुख्य कारण पिछले कुछ तशकों में भारत में हुआ तेजी से सहरी करण और अद्योगी की करण है। जैसे जैसे लोग ग्रामिड छेत्रों से शहरी केंद्रों में चले गए हैं, वे पारंपरिक क्रशी प्रथाओं से डिसकनेक्ट हो गए हैं, जो गायों, भैसों और बैलों पर निरबर थे। बहुत से लोग अब इन जानवरों को एक मुल्यवान संसादन के बज़ाए बोज के रूप में देखते हैं, भारत में गायों को पुवित्र और पूजनी ये माना जाता है, हालाकि सडकों पर घूमने वाली हजारों गायों के लिए जिवन पुवित्र से बहुत दूर है। हर दिन इन जानवरों को असंखे चुनोतियों का सामना करना पड़ता है, जो अकसर आम जंता द्वारा ध्यान नहीं दिया जाता है। इन गायों के लिए भोजन दुरलब है, उनके पास उन्हें नियमित भोजन प्रदान करने वाला कोई नहीं है, और कचरे के डिपे और सड़कों से कचरा खाते हुए देखा जाता है, यह गायों के स्वास्त और कल्यान पर हनिकारत प्रभाव डाल सकते हैं, कचरा खाने से गायों में पाचन संबंदी समस्याएं हो सकती हैं, वेजिस कचरे का उपभोग करते हैं, उसमें अकसर प्लास्टिक जैसी गैर बायो ड ग्रेडिबल समकरी होती हैं, जो उनके पेट और आतों में जमा हो सकती हैं, जिससे रुकावटे और अन्नस्वास्त समस्याएं हो सकती हैं, सड़कों से कचरा खाने से गायों को चोट भी लग सकती हैं, वेगलती से एक तेज वस्तुएं या तूटे हुए काच भी निगल स सकते हैं, जिससे उनके मूँ और पाचन तंत्र में कट और घाव हो सकते हैं, इन गायों के बीच कुपोसर एक आम समस्या है, जिससे कई स्वास्त मुद्धे और यहां तक की मौत भी हो सकती हैं, इन गायों को अक्सर खुद की हाल पर छोड़ दिया जाता है, और उचित भो कुपोसर सहित कई स्वास्त मुद्धों से पीडित हैं, कुपोसर तब होता है जब किसी जानवर को कार्बो हाइटरेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनीजो जैसे अवशक पोशक तक्तों की पर्याप्त मात्रा नहीं मिलती हैं, जो गायों को पोसित होती हैं, वे अक्स और संक्रमणों के लिए अधिक समवेदन शील बना दिया जाता है, यह गाये जिस भोजन का उपभोग करते हैं, वे अक्सर हानिकारक रसाइनों और रोग जनकों से दूशित होता है, जिससे उनके स्वास्थे संबंद्धी मुद्धे और बढ़ जाते हैं, कुपोसर गायो में स्वास्थि समस्याओं की एक श्रंखला का कारण बन सकता है, जिनमें सामिल हैं कमजोरी और सुस्ती, बीमारी और संक्रमण और प्रजनन समस्याओं के लिए समवेदन शीलता, अंत में यह सडक में घूमती गाये भारत के लिए एक गंबीर मुद्धा है, यह सुनिशित करने के लिए एक उचित भोजन और पोशड कारे क्रमों को लागू करने की अवशकता है कि इन जानवरों को उनके स्वास्थ और कल्यान के लिए अवशक पोशक तत्व प्राप्थ हो अच्छी गुडवत्ता वाले भोजन और स्वक्ष पानी तक पहुंच प्रदान करना समग स्वास्थ में सुधार करने में एक लंबा रस्ता तै कर सकता है दुकानदार अक्सर इन गायों को उपद्रों के रूप में देखते हैं और उन्हें अपने व्यवसाओं से दूर रखने के लिए विभिन साधिनों का उपयोग करते हैं इसमें तीज आवाज का उपयोग करना और यहां तक की गायों को साररिक रूप से दूर डखेलना शामिल हो सकता है अफसोस की बात है कि भारत में सड़क पर गायों को अक्सर मनुश्यों द्वारा शारिक शोषण का शिकार होना पड़ता है यह दूर वैवार कई रूप ले सकता है जिसमें पीटना लाद मारना और वस्तूओं से मारना शामिल है इस तरह के दूर उपयों के कारण अलग-अलग है लेकिन कुछ सामाने कारण है गायों का डर कुछ लोग गायों से डरते हैं और अगर उन्हें खतरा महसूस होता है तो आत्मरक्षा में बाहर निकल सकते हैं संपत्ति को नुक्सान सड़क गूमने वाली गाय कभी-कभी संपत्ति को नुक्सान पहुचा सकती हैं जिससे मनुष्यों में निरासा और क्रोध हो सकता है धार्मिक मानता हैं जबकि गायों को हिंदू धर्म में पवित्र माना जाता है अन्य धार्मिक प्रिष्ट भूमी के कुछ लोग सामान विश्वा शास नहीं रख सकते हैं और परिडाम शुरूप गायों के साथ दूरे वयवार कर सकते हैं ज़्ली शौशन गायों के समस्ता और कल्याण पर गंबीर प्रिडाम हो सकता है यह चोट दर्द और आढगात का कारण बन सकता है गंबीर मामलों में यह मृत्यू का कारण भी बन सकता है जानवरों के दुर्य वहवार के बारे में जागरुपता बढ़ाना और लोगों को सक्षित करना आवशक है कि उनके साथ दयालुता और करुणा के साथ कैसे वहवार किया जाए सरकार और गैर सरकारी संगटन जागरुपता अभियान बनाने और कानूनों को लागू करने में महतपूर्ण भूमिका निबा सकते हैं जो जानगरों को दुर्य वहवार से बचाते हैं सड़क दुरगटनाय इन गायों के लिए लगतार खत्रा है क्योंकि वे यातायाद की परवा किये बिना विस्त सड़कों पर लक्षहीन रूप से पटकती हैं सड़क पर वाहनों की चपेट में गायों का आना भारत में एक आम समस्या है गायों के सोतंतर रूप से सड़कों पर गुमने के साथ उन्हें वहानों की चपेट में आने का खत्रा है खास कर शहरी छत्रों में जहां यातायाद भारी है गायों को वहानों की चपेट में आना इन कारणों में शामिल है बुनियादी धाजे की कमी भारत के सडकों का रखरखाओ अक्सर खराब होता है जिसमें गड़े और असमान सतहें होती हैं इससे ड्राइवर के लिए सडक पर अचानक दिखाई देने वाली गायों को मरने से बचाना मुश्किल हो सकता है जागरुकता की कमी, कई ड्राइवरों को सड़क पर गायों को मरने के खत्रों या उन्हें देखने पर धीमा करने की आवशक्ता के बारे में पता नहीं है तेज गती, सड़कों पर गती करने वाले ड्राइवरों को गायों से टकराने का अधिक खत्रा होता है खास कर उन छित्रों में जहां गायों को सोतंतर रूप से घुमने के लिए जाना जाता है गायों को अक्सर रात में दिखना खटन होता है जिससे उन्हें वहनों के चपेट में आने का अधिक खत्रा होता है गायों के वहनों की चपेट में आने के गंबीर परिणाम होते हैं यह गंबीर चोट, दर्द और आगहात का कारण बन सकते हैं कुछ मामलों में यह गाय की मृत्यू का कारण भी बन सकता है गायों को सड़क पर वहनों की चपेट में आने से रोकने के लिए कई उपाई क्या जा सकता है इन में शामिल है गुनियाती धाजे का निर्माण ठिक से बनाए गए सड़कों और फुटपाथ गायों को सड़क पर भटकने से रोकने में मदद कर सकते हैं जागुरुकता का अभियान सड़क पर गायों के मरने के खत्रे के बारे में ड्राइवरों को सिक्षित करना और उन्हें देखने पर धीमा करने की आवशक्ता दुरगटनाओं की संक्या कम करने में मदद कर सकती है गती सीमा उन छेत्रों में गती सीमा लागू करना जहां गायों को घूमने के लिए जाना जाता है दुरगटनाओं के जोखिम को कम करने में मदद कर सकता है उचित पशू नियंतरण उचित पशु नियंतरण उपाय गायों को सड़कों पर स्वतंतर रूप से घूमने से रोकने में मदद कर सकते हैं अंत में सड़कों पर वहानों द्वारा गायों को टक्कर मानना भारत में गंबीर मुद्र है ऐसे दुरगटनाओं को रोकने और मनुश्यों और गायों दोनों की सुरक्षा और कल्यार सुनिश्चित करने के लिए उपाय करना अवश्यक है निर्माण स्थल सड़क पर गायों के लिए एक बड़ा खतरा पैदा करता है क्योंकि वे अक्सर मलबे में फस जाते हैं या भारी मशीनिरी से घायल हो जाते हैं निर्माण स्थल में भटकने वाली भारती गाये और साइट पर श्रमी को दोनों के लिए हानिकारफ हो सकती है निर्माण स्थल अक्सर वेस्ट और खतरनाक स्थान होते हैं भारी मशीनरी, तेज उपकरण और अन्य खतरों के साथ जो गंबीर चोटों या मृत्यूं का कारण बन सकते हैं निर्माण स्थलों पर भटकने वाली गाएं एक खतरा बन सकती हैं वे श्रमिकों और भारी मशीनरी के रास्ते में आ सकती हैं जिससे देरी हो सकती है और दुरगटनाओं का खतरा बढ़ सकता है इसके अतरिक मशीनरी या निर्माण सामगरी से गाएं को चोट लग सकती हैं जिससे गंबीर चोटे या मृत्यू भी हो सकती हैं गायों को निर्मार स्थलों में भटकने से रोकने के लिए कई उपाय किये जा सकते हैं इनमें सामिल है बाड लगाना निर्मार स्थल के चारों और बाड लगाने से गायों को साइट में प्रवेश करने से रोका जा सकता है उचित पशू नियंत्रड उचित पशू नियंदर उपाय गायों को साइट पर भटकने से रोकने में मदद कर सकते हैं अंत में गायों को निर्माण सलो में प्रवेश करने से रोकने के उपाय करने से गायों और साइट पर श्रमी को दोनों की सुरक्षा और कल्यान सुनिश्चित करने में मदद मिल सकती है स्ट्रीट टॉक और अन्य शिकारी अक्सर इन गायों पर हमला करते हैं जिससे गंबीर चोटे आती हैं और यहां तक की मौत भी हो जाती है आवारा कुत्तों के एक सहुँद्वारा गायों का पीछा किया जाना भारत में एक आम गटना है यह गायों के लिए खतरनाक स्तिति हैं क्योंकि आवारा कुत्ते आक्रमक हो सकते हैं और उन पर हमला कर सकते हैं जिससे चोट लग सकती है या यहां तक की मौत भी हो सकती है आवारा कुट्टे भारत के कई हिस्सों में एक समस्या है और पशु नियंत्रण के लिए संसाधनों और बुनियादी ढाचे की कमी के कारण उनकी आबादी को अकसर अनियंत्रित छोड़ दिया जाता है ये कुट्टे भोजन और पानी के तलास में सड़कों पर घुमते हैं और अकसर पैक या समूब बनाते हैं जो गायों सहित अन्य जानवरों के लिए डराने वाले हो सकते हैं गाय, सोम में और विनम्र जानवर होने के नाते विशेश रूप से अवारा कुट्टों के हमलों के लिए कमजोर हैं उनके पास खुद का बचाओ करने की छमता नहीं हो सकती है और कुट्टे के हमले के परिडाम सुरूप गंभीर चोटे आ सकती हैं कुछ मामलों में गायों को उनके चोटों के कारण मरने के लिए जाना जाता है जिससे उनके मालिक तबाह हो जाते हैं और आएक स्तुरोत के बिना होते हैं आवारा कुत्तों के समस्या और गायों पर उनके हमले भारत में बहतर पशु नियंत्रड उपायों की अवशक्ता पर प्रकाश डालते हैं इसमें आवारा कुत्तों को बचाने और नपुनसक बनाने उन्हें उचित दे कफाल और आश्रे प्रदान करने और जानवरों के उपचार के बारे में कानुनों और विनियमों को लागू करने के प्रयास शामिल है इसके अलावा गायों और अन्य जानवरों पर आवारक कुत्तों के हमलों के खदरों के बारे में जन्ता के बीच जागरुता बढ़ाने की आवशक्ता है ये लोगों को कुट्टे के हमलों की धुरगटना की रिपोर्ट करने और अपने जानुवरों को नुकसान से बचाने के लिए एक कदम उठाने के लिए प्रोचाहिद करने में मदद कर सकता है एक समाज की रूप में ये सुनक्षित करना हमारी जिम्मेदारी है कि सडकों पर गायों के साथ दया और करुणा के साथ विहवार किया जाए गायों का भारती संस्कृती और परंपरा में एक विशेश स्थान है और उन्हें धन, स्वास्त और खुशी के प्रतीक के रूप में सम्मानित किया जाता है उन्हें हिंदु धर्म में पवित्र जानवर भी माना जाता है और उनकी सुरक्षा और कल्यान भारती समाज में महतपूर्ण मुल्य है एक समाज के रूप में हमारे लिए हम महतपूर्ण है कि हम भारत के सडकों पर घुमने वाली गायों की पीड़ा को पहचाने और संबोधित करें या विबिन ने माधिमों से किया जा सकता है जैसे गायों के महतव और उनकी कल्यान के बारे में जागरुकता को बढ़ावा देना पशू कल्यान संगटनों का समर्थन करना जो सडक पर गायों के लिए देखबाल और उपचाय प्रदान करते हैं जानवरों को दुरे वहवार और कुरुररता से बचाने के लिए बहतर कानूनों और विनियमों की वकालत करते हैं हम अपने समुदायों में सडकी गायों की मदद करने के लिए व्यत्तिगत कारिवाई भी कर सकते हैं इसमें उन्हें भोजन और पानी प्रदान करना, अधिकारियों को पशुत दुर्य वहवार के मामलों के रिपोर्ट करना और पशुकल्याड संगटनों का समर्थन करना शामिल हो सकता है जो सडकी गायों को बचाते हैं और उनकी देखबाल करते हैं इन कदमों को उठा कर हम इन कोमल प्राणियों के लिए अपने सम्मान और करुणा का प्रदर्जन कर सकते हैं और एक ऐसा समाज बनाने की दिशा में काम कर सकते हैं जहां सबी जानवरों के साथ गरिमा, दया और देखबाल के साथ वहवार किया जाता है यह सुनिश्यत करना एक समाज के रूप में हमारी जिम्मधारी है कि इन जानवरों के साथ दया और करुणा के साथ विहवार किया जाए एक साथ काम करके हम इन भूले हुए प्राणियों के जीवन में बदला उला सकते हैं धन्यवाद